इस वक्त बिहार की सियासत से जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री बिहार bjp प्रभारी भूपेंद्र यादव, प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल, नीतीश कुमार की मुलाकात हुई है। ये मीटिंग लगभग 30 मिनट तक चली है और अब खबर ये है कि MLC सीटों का बंटवारा हो गया है। MLC सीटों को लेकर लगातार एनडीए की पार्टियों के अंदर घमासान मचा हुआ था, तो क्या अब ये जो घमासान मचा हुआ था वो उसका अंत हो जाएगा? बता दें कि खबर ये आ रही है कि जो 24 सीटों पे चुनाव होना है उसमें 12 सीट जेडीयू को मिली है, 11 सीट bjp को और एक सीट VIP को। अब साफ है हम पार्टी को भी सीटें मिलनी है, तो ये संभावना हो सकती है कि जेडीयू की तरफ से एक या दो सीट हम पार्टी को दी जाए। तो क्या अब जो घमासान मचा हुआ था वो खत्म हो जाएगा? पिछले कुछ दिनों से लगातार चाहे वो जेडीयू हो या फिर हम पार्टी हो या VIP हो या bjp हो, हर कोई एक दूसरे पर हमलावर था। मुद्दे भले ही अलग अलग हों, चाहे वो सम्राट अशोक का मुद्दा हो, विशेष राज्य के दर्जे की मांग हो। आपको याद होगा ललन सिंह लगातार एक के बाद एक दिन जो है वो प्रधानमंत्री मोदी को टैग कर विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा लगातार सम्राट सम्राट अशोक को लेकर bjp पर हमला कर रहे थे। VIP ने यह कह दिया था कि अगर उसे एक सीट भी नहीं दी जाती है तब वो चौबीसों सीट पर अपना प्रत्याशी उतार देंगे। उत्तर प्रदेश में मुकेश सहनी bjp के खिलाफ चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। एक सौ, एक सौ पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान भी कर दिया, तैयारी में लग चुके हैं।
कोविड के दूसरी लहर में R T P C R test जो है सो लिए वो लेने के बाद जो है सो दो दिन के बाद रिजल्ट जो है सो इमीडिएट वो हमको अवेलेबल कराए। रिजल्ट में हम पॉजिटिव पाए गए। पॉजिटिव रिजल्ट होने के बाद जो है सो सबसे बड़ी समस्या ये हुई कि अब हम इसका ट्रीटमेंट कहाँ से कराएँ। ये सबसे सबसे परेशानी वाली बात यही हुई। उसके बाद हनुमान से हम इस पर कंसल्ट किए, बातचीत किए। बातचीत होने के बाद जो है तो उन्होंने हर एक तरह से सपोर्ट करना शुरू किया। हनुमान ऐप को डाउनलोड करें और इसका बेनिफिट आप उठाएँ।
और इस बीच खबर आई थी कि bjp ने कहा था कि मुकेश सहनी को एक भी सीट नहीं देंगे, लेकिन अब यह खबर आ रही है कि VIP को bjp की तरफ से अपने कोटे से एक सीट जो है वो VIP को दिया है। हालांकि अब तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। बता दें कि संजय जायसवाल और भूपेंद्र यादव जो है इस वक्त bjp कोटे से मंत्री जीवेश मिश्रा से मिलने पहुंचे हैं और सब हो सकता है कि इसके बाद जो है अब कुछ देर के बाद इसकी आधिकारिक घोषणा हो जाएगी। लेकिन सूत्रों के हवाले से यह खबर है कि MLC सीटों का बंटवारा हो गया है। 11 सीटें bjp को मिली हैं, एक सीट VIP को, वहीं 12 सीट जेडीयू को। अब चाहे जेडीयू एक सीट दे या दो सीट दे हम पार्टी को, ये जेडीयू पर निर्भर करेगा। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर भी कुछ बात हुई है, क्योंकि ये मीटिंग जो है वो 30 मिनट तक चली है। कयास ये लगाया जा रहा था कि पूर्वांचल का जो इलाका है वहां अंतिम चरणों में चुनाव होने हैं, तो क्या bjp जो है वो जेडीयू को कुछ सीटें वहां देंगी? क्योंकि लगातार बता दें कि जेडीयू bjp से नाराज है और अलग-अलग मसलों पर बिहार में bjp को कहीं ना कहीं बैकफुट पे धकेलने की कोशिश कर रही है। तो हमारी नजरें जो हैं वो बिहार की सियासत पे बनी रहेगी कि जब सीटों का बंटवारा हुआ है तो क्या मुकेश सहनी को जो एक सीट मिली है वो इससे खुश हैं या और कुछ चाहते हैं।
जेडीयू को 12 सीटें मिली हैं, तो अब जेडीयू उस 12 सीट में से, क्योंकि bjp ने अपने 12 में से एक सीट VIP को दिया है, तो क्या जेडीयू अब हम पार्टी को एक सीट देगी या दो सीट देगी? और फिर इसको लेकर क्या हम पार्टी और जेडीयू के बीच में कोई क्लैश होगा या फिर वो मान लेंगे? अब इन तमाम जो राजनीतिक परिस्थितियों पे हमारी नजरें बनी हुई हैं, बिहार की सियासत से जुड़ी और कोई बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको इतला करेंगे। लेकिन साफ है कि इसके अभी तक आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, आधिकारिक घोषणा हो जाएगी। सबकी नजरें इसी बात पर टिकी हुई थी कि भूपेंद्र यादव जो है वो जब पटना आएंगे और नीतीश कुमार से मुलाकात करेंगे तो क्या कुछ बात होगी। कल शाम को ही भूपेंद्र यादव आए थे और आज खबर थी कि 11 बजे उनकी मीटिंग होगी। मीटिंग हो चुकी है, आधे घंटे तक ये लंबी बातचीत चली और अब जो सूत्रों के हवालों से विश्वसनीय जो खबरें आ रही हैं कि बाकायदा 24 सीटों का बंटवारा हो गया है, 11 सीट bjp को मिली है, 12 सीट जेडीयू को और एक पार्टी VIP पार्टी को। बाकी आप देखते रहे जनता जंक्शन, जैसे ही इससे जुड़ा हुआ कोई अपडेट आएगा तो हम उससे आपको इतलाह करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।